आज के इस वीडियो में हम आपको एक नए गवर्नमेंट जॉब के बारे में बताने वाले हैं और इसके लिए डायरेक्ट लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, उसके बाद बेल आइकन दबाएं, उसमें ऑल सेलेक्ट करें इसी तरह की बेहतरीन वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। तो ये भर्ती आती है उत्तर प्रदेश के यूपीपीसीएल से। यूपीपीसीएल मतलब कि उत्तर प्रदेश का पावर कॉरपोरेशन है और ये एआरओ की भर्ती है। आप देख सकते हैं कि इसके बारे में यहाँ पे डिटेल दिया गया है। नीचे आने पर आपको पता चलेगा कि इसका आवेदन अठारह अक्टूबर से शुरू हो चुका है, यानी कि आज से। इसके लिए जो अंतिम डेट रखी गई है यह है सत्ताईस अक्टूबर और सत्ताईस अक्टूबर तक ही आप फीस जमा कर सकते हैं। इसका एग्जाम दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में हो सकता है। एडमिट कार्ड आपको एग्जाम से पहले मिल जाएगा। चूँकि ये यूपीपीसीएल की भर्ती है इसलिए यहाँ पे एप्लीकेशन फीस काफ़ी ज़्यादा रखी गई है। जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस को ग्यारह सौ अस्सी रुपये देना होगा। एससी एसटी आठ सौ छब्बीस रुपये देकर इसका आवेदन कर पाएंगे। उम्र सीमा की बात करें तो ये काउंट की जाएगी एक सात दो हज़ार इक्कीस के दिन और ये कम से कम इक्कीस साल या फिर अधिकतम चालीस साल हो सकता है। कुल मिलाकर के चौदह पद हैं और ये भर्ती है असिस्टेंट अकाउंटेंट या फिर असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर यानी कि एआरओ की। यहाँ पे आप देखेंगे तो चौदह पद है जिसमें से जनरल को नौ, ओबीसी को तीन और एससी को दो पद मिलते हैं। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो कैंडिडेट के पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए किसी भी स्ट्रीम में। इसके अलावा यहाँ पे आपको हिंदी टाइपिंग भी आना जरूरी है। हालांकि पूरी जानकारी के लिए आप इसका Notification जरूर पढ़ें। उसके लिए आपको नीचे जाना होगा और यहाँ पर आपको डाउनलोड Notification के सामने दिए गए क्लिक here पे क्लिक करना होगा। जो इसका ऑफिशियल Notification है वो आपके सामने आ जाएगा और आपको पूरी जानकारी जैसे कि कितने पद हैं, किसको कितने मिलते हैं, कब एग्जाम होगा, वेतन क्या मिलेगा, सब कुछ यहाँ पे मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पे जो आपको वेतन मिलने वाला है ये होगा लेवल सिक्स का छत्तीस हज़ार आठ सौ रुपये और यूपीपीसीएल के अन्य भत्ते मिलेंगे। जरूरी है कि अगर आप भारत के नागरिक हैं किसी भी प्रदेश के तो आप इसका आवेदन कर पाएंगे और इसके लिए जो एग्ज़ाम होगा वो सीबीटी यानी कि ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा। इसके अलावा इसके लिए जब ज्वाइनिंग होने वाली होगी तो आपको चरित्र प्रमाण पत्र, स्वास्थ्य प्रमाण पत्र और वैवाहिक स्थिति के बारे में भी बताना पड़ेगा। सिलेबस के बारे में आपको बता दें तो यहाँ पे दो पेपर होगा, मतलब दो भाग होंगे। जो पहला भाग होगा उसमें कंप्यूटर के ओ लेवल के पचास प्रश्न होंगे। यहाँ पे वन बाई फोर्थ का माइनस मार्किंग होगा, प्रत्येक क्वेश्चन के लिए एक नंबर मिलेगा। जरूरी है कि यहाँ पे कम से कम बीस अंक आए। अगर बीस अंक नहीं आता है तो आपकी जो दूसरी वाला सेक्शन है उसकी कॉपी चेक नहीं होगी। अगर बीस नंबर से अधिक आता है तभी वो चेक होगा। जो ये पहला वाला भाग है ये केवल क्वालिफाइंग नेचर होगा। अगर आप नीचे जाएंगे तो भाग टू के बारे में बताया गया है, जैसे कि सामान्य अध्ययन, बीस क्वेश्चन बीस नंबर, तार्किक ज्ञान चालीस क्वेश्चन चालीस नंबर, हिंदी सत्तर क्वेश्चन सत्तर नंबर, इंग्लिश सत्तर क्वेश्चन सत्तर नंबर। इसके अलावा जो इसका तीसरा सेक्शन है उसमें आपको टाइपिंग देना होगा। टाइपिंग कुर्तीदेव फॉन्ट पे होगी और इसके लिए जीरो वन सिक्स फॉन्ट लिया जाएगा। तो इस तरह की पूरी जानकारी आप इस Notification पे आकर ले सकते हैं। इसके अलावा अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो यहाँ क्लिक करके इसका आवेदन भी कर पाएंगे। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। इसी तरह की जॉब अपडेट के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। Thank you.